एक ऑर्डर का आना और लोगों में थोड़ी सी खलबली हो जाना, ये सुबह से ही लगातार नजर आ रहा है। आप लोगों के लगातार मैसेजेस आ रहे हैं कि मैम थोड़ी सी क्लैरिटी जो है वो हो नहीं पा रही है। यही वजह है कि इस समय हम लोग डीसी ऑफिस पहुंच चुके हैं। अंशुल गर्ग जी समय मेरे साथ में मौजूद हैं, जिनसे आपके जितने भी सवाल हैं वो मैंने लिस्ट में डाल लिए हैं, ताकि आप लोगों को अगर कोई भी परेशानी हो, आप लोग अभी भी लाइव में लिख सकते हैं। अगर कोई परेशानी है वो भी सर से पूछ ली जाएगी, पर अभी जितनी भी समस्याएं हैं वो सर से पूछ लेते हैं और किस तरह से निवारण होगा जम्मू की समस्याओं का वो भी जान लेते हैं। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया।
ये एक ऑर्डर कहीं ना कहीं लोगों में खलबली सी मचा गया। ये हम लोग तैयार नहीं थे या फिर ऑर्डर एकदम से आ गया जिस वजह से लोग परेशान हो गए, ये आपको क्या लगता है?
देखिए, ऑर्डर का जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, मैं समझता हूँ शायद वो स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी का ऑर्डर है जो हर फ्राइडे गाइडलाइंस आती हैं और रिवाइज होती हैं। और ये फ्राइडे रिव्यूज़ कोई नई चीज़ नहीं है यूटी ऑफ जे के लिए। तकरीबन एक साल से तकरीबन ये प्रक्रिया यूटी में चल रही है, जब हर फ्राइडे को हाईएस्ट लेवल जो अथॉरिटी है, जो स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी जिसको कहा जाता है, उनकी सिदारत में एक मीटिंग होती है जिसके अंदर सभी ज़िला प्रमुख भी रहते हैं, सीनियर सुपरिटेंडेंट्स ऑफ पुलिस रहते हैं, सीनियर आईपीएस ऑफिसर्स, एडीजीज, डिवकॉम्स और हेल्थ के बहुत सारे सीनियर एक्सपर्ट्स होते हैं। और उसके बेसिस के ऊपर जो कोविड सिनेरियो है उसके ज़िले का पूरा रिव्यू लिया जाता है कि क्या कोविड के केसेस कितने आ रहे हैं, पॉजिटिविटी दर क्या है, हॉस्पिटलाइजेशन रेट क्या है, और इस तरीके के वेरियस पैरामीटर्स के बेसिस के ऊपर गाइडलाइंस को रिवाइज किया जाता है।
जी।
जो हाल ही में पिछले 10-12 दिनों का जो हमारा ट्रेंड रहा है, जिसकी हम हमारे सोशल मीडिया हैंडल के ज़रिए भी लोगों से अपील कर रहे हैं कि हमें काफ़ी ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत है, क्योंकि कल भी तकरीबन 600 केसेस, 588 केसेस जम्मू ज़िले में रिकॉर्ड हुए।
आए थे। जी।
और भले ही टेस्टिंग की नंबर्स भी बहुत ज़्यादा हमने इम्प्रूव किए हैं, बढ़ाए हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा केसेस को आइसोलेट किया जा सके, लेकिन हमें ये समझना होगा, जैसे देश के बाकी हिस्सों का भी तजुर्बा है, बड़े शहरों का एक्सपीरियंस है, कि ये जो वेरिएंट है इसका स्प्रेड रेट, ट्रांसमिशन रेट बहुत फास्ट है और हमें और ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है।
जी।
तो यही मैं समझता हूँ, ये जो ऑर्डर निकला है ये इसी चीज़ों की, इन्हीं डेवलपमेंट्स की बैकग्राउंड में इस ये ऑर्डर जारी हुआ है, जिसके अंदर एक एडिशनल चीज़ ऐड की गई है कि नॉन एसेंशियल मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा वीकेंड्स पर भी, जबकि पहले भी नॉन एसेंशियल मूवमेंट सुबह रात को नौ बजे से लेकर सुबह छः बजे तक बैंड थी।
जी।
सिर्फ उस उस जो रिस्ट्रिक्शंस को एक्सटेंड किया गया है वीकेंड्स पर भी, क्योंकि अक्सर वीकेंड्स पर देखा जाता है कि हम कुछ लोग ज़्यादा कैजुअल हो जाते हैं और जो एसेंशियल मूवमेंट होती है उसके ओवर एंड अबव भी बहुत सारे लोग बिना किसी खास मकसद से भी ट्रैवल करते हैं या मूव करते हैं, उन्हीं को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए ये ऑर्डर निकाला गया है।
जी।
इसके अलावा इसका कोई और मकसद नहीं है। क्लैरिटी लाने के लिए हमने भी ऑफिशियली भी लोगों को कई अपने Twitter हैंडल के ज़रिए भी इन्फॉर्म किया है, इंटीमेट किया है, आपके ज़रिए भी यही इंटीमेट करना चाहेंगे कि जो नॉन एसेंशियल मूवमेंट है उसी पे हर प्रकार की रोक लगाई गई है।
ऑल्दो हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो chamber of commerce and industry, हमारी मार्केट एसोसिएशंस, उनके साथ भी सुबह से काफ़ी डिटेल में बातचीत भी हुई है और कंसल्टेशंस भी हुई हैं। और मैं मुबारकबाद देता हूं उनको भी कि उनकी तरफ से भी एक जो voluntary closing of shops and business establishments की आज से बात हुई है कि जो मंडे सुबह तक के लिए, वो भी मैं समझता हूँ एक welcome कदम है। और ये मैं समझता हूँ आज मौके की नज़ाकत भी ये कहती है कि हम वॉलंटरीली भी नॉन एसेंशियल सर्विसेज को जितना कर्टेल कर सकते हैं उतना करें।
कल संडे है, संडे मार्केट मोस्टली लगाई जाती है। इस समय एसेंशियल उनमें से कौन सी रहेंगी, कौन सी नॉन एसेंशियल रहेंगी और लोग किसके लिए निकल सकते हैं, अगर आप उसको थोड़ा सा डिटेल में आप बता सकें तो।
मैं बताना चाहूँगा कि इस बार जो गवर्नमेंट की तरफ से दुकानों के खुलने के ऊपर कोई ऑफिशियल पाबंदी अभी फ़िलहाल नहीं है और इसीलिए उसका ऑर्डर में उस चीज़ का जिक्र नहीं है, क्योंकि कई बार हम इन चीज़ों को लॉकडाउन के साथ अक्सर जोड़ लेते हैं, क्योंकि पिछली वेव का कहीं ना कहीं एक तजुर्बा या एक हैंगओवर मैं समझता हूँ हमारे जहन में रहता है, जिसकी वजह से हम अक्सर लॉकडाउन के साथ चीज़ों को या कोविड को जोड़ते हैं।
जी।
इस बार सरकार का फोकस ये है कि लोगों को किसी भी प्रकार की इनकन्वीनियंस ना हो और उसके अंदर इकोनॉमिक एक्टिविटी भी शामिल है।
जी।
आपने संडे मार्केट का जिक्र किया, स्ट्रीट वेंडर्स की हम बात करते हैं, तो उनकी लाइवलीहुड ही इन चीज़ों से जुड़ी हुई है, तो इसलिए उनके लिए किसी भी प्रकार की पाबंदी सरकार की तरफ से नहीं है।
जी। वेरी ट्रू।
हाउएवर, हम वॉलंटरीली लोगों को ये अपील ज़रूर कर रहे हैं कि जितना भी वो अपनी एक्टिविटीज़ को रिस्ट्रिक्ट करें, जितना भी हम हो सकता है कि हम जितना अपने स्टाफ को कम बुलाएं, कम से कम आवर्स के लिए जिसमें हमारा काम चल सकता है उतना हम इंश्योर करें, तो मैं समझता हूँ उससे भी हम बहुत ज़्यादा जो कंजेशन हमें बाज़ारों में, शहर के कंजेस्टेड एरियाज़ में देखने को मिल रही थी, वो कम देखने को मिलेगी। और मैं समझता हूँ उसका सबसे पहला उदाहरण आज का दिन ही है। आज दोपहर में भी अगर आप मार्केट में देखेंगे तो जो आमतौर पे अमूमन वीकेंड्स पर रश रहता है उससे काफ़ी कम है।
कम है जी।
तो मैं समझता हूँ ये अपील जो है हमारी और आपकी तरफ से जो लोगों तक जा रही है, मार्केट एसोसिएशंस की तरफ से जा रही है, उससे हम खुद ब खुद एसेंशियल और नॉन एसेंशियल का फ़र्क कर पाएंगे।
सर, होटल्स और रेस्टोरेंट्स ये दोनों ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके और कई कई ढाबे भी कि सुबह सामान लाया, रखा और शाम तक बेच दिया। अब इस चीज़ को किस तरीके से ध्यान रखा जा रहा है? उनको एसेंशियल में डाला जा रहा है, नॉन एसेंशियल में डाला जा रहा है? क्या रेस्टोरेंट्स खुल सकते हैं या नहीं खुल सकते, उनके लिए क्या है?
देखिए, चेंबर ने भी अभी हाल ही में एक ट्वीट डाला है जिसके अंदर उन्होंने इस चीज़ का जिक्र किया है और हमारी कंसल्टेशन के साथ ये बातचीत हुई थी कि जो ग्रोसरीज़ हैं, हमारे ड्रग्स हैं, मेडिसिन्स हैं, हमारे बहुत सारे ईटेबल्स जैसे आपने बाहर ढाबाज हैं, जो बहुत सारे टूरिस्ट भी हैं जो शहर में जो, जो डिपेंडेंट हैं इस, इस तरह की, की सर्विसेज पर, हमारे रेस्टोरेंट्स, उनको भी होम डिलीवरीज के लिए हम मोटिवेट कर रहे हैं कि वो होम डिलीवरीज पे शिफ्ट करें, जैसा वेव टू में भी और वेव वन में भी बहुत सारे हमारे रेस्टोरेंट्स ने किया था, जिससे लोगों को भी सहूलत रहती है और रेस्टोरेंट्स का भी जो डेली एक्टिविटीज़ है वो डिस्टर्ब नहीं होती हैं।
जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो मैं समझता हूँ यही सारी जो सर्विसेज हैं ये बेसिकली एसेंशियल हैं जो हमने एक्सपीरियंस से सीखा है। उसके अलावा एमएचए के भी जो एसेंशियल सर्विसेज की लिस्ट, काफ़ी डिटेल्ड लिस्ट जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने निकाली हुई है, वो काफ़ी क्लैरिटी है उसके अंदर कि कौन सी सर्विसेज को हम एसेंशियल कैटेगराइज करते हैं।
और मैं समझता हूँ कि जो लोग डेली इन चीज़ों से डील कर रहे हैं और काफ़ी देर से इनफैक्ट हम इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और इन रिस्ट्रिक्शन से डील कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि एक एक जो क्लैरिटी जिस लेवल की होनी चाहिए, उस लेवल की क्लैरिटी लोगों में है। लेकिन अगर फिर भी कोई स्पेसिफिक क्वेरीज लोगों की आएंगी, डेफिनेटली हम उनको एड्रेस करेंगे।
पिछली बार भी ये थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा था वेव टू में भी अगर बात की जाए तो। कुछ कुछ जो रेस्टोरेंट्स थे वो यहाँ के तो बंद थे, बट जो मेन हाईवेज के थे उनको बंद नहीं किया गया था कि लोग वहाँ से गुजरते हैं। क्या इस बार भी ऐसा ध्यान रखा गया है?
डेफिनेटली हाईवेज के ऊपर खास फोकस हमेशा हमारा रहता है बिकॉज़ हमारे ट्रांसपोर्टर्स दिन रात ट्रैवल करते हैं, बहुत सारी गुड्स एंड सर्विसेज हमारी जम्मू से कश्मीर या कश्मीर से जम्मू आ रही होती हैं, तो हाईवे के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। इसी तरीके से जो हमारे कम्यूटर्स या सैलानी हाईवे को इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको भी कहीं खाने की या किस तरह की कोई दिक्कत ना आए, सर्विस स्टेशन की दिक्कत ना आए, तो वहाँ पर किसी प्रकार की कोई भी रोक टोक नहीं है। सिमिलरली रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट के ऊपर भी आने की या जाने की किसी को भी किसी प्रकार की रोक टोक नहीं है। हाउएवर टेस्टिंग के ऊपर हमारा खास ध्यान है कि जो भी लोग डबली वैक्सीनेटेड नहीं है और बाहर से लौट कर आ रहे हैं, वो अपने आप को टेस्ट ज़रूर करवाएं और हमारी कोशिश है कि उनको जल्द से जल्द आइसोलेशन में भेजा जाए और डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम के जरिए उनकी मॉनिटरिंग भी की जाए।
रेलवेज़ की अगर बात करें और बस स्टैंड की बात करें, जिस तरह से फिर टूरिस्ट की बात आती है, क्योंकि हम लोग टूरिस्ट पे ही डिपेंड करते हैं, तो वो लोग जो यहाँ पे आएंगे, क्योंकि कई बार देखा गया है और लोग भी पूछ रहे हैं कि मैम टाइमिंग का अगर आप बता सकें कि क्योंकि रात को वहाँ पर मोस्टली दुकानें खुली होती हैं, अब उस तरीके को किस तरह से देखा जा रहा है आपके अनुसार कि रात को 11 बजे तक दुकानें खुली रहें बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन में, या उनको भी अब टाइमिंग कम करना होगा?
देखिए, अभी जो फिलहाल टाइमिंग की बात है तो रात का टाइमिंग जो नौ बजे का है वो नौ बजे का ही रिस्ट्रिक्शंस का जो ऑर्डर है वो निकला हुआ है, हर जगह के लिए निकला हुआ है।
रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड जी।
हाउएवर टूरिस्ट के लिहाज को देखते हुए कि किस तरीके से उनको फैसिलिटेट किया जाए, अगर कोई लोकल लेवल पर फैसिलिटेशन देनी है वो हमारे जो लोकल मजिस्ट्रेट्स हैं in consultation with the local stakeholders वो रिलैक्सेशन उनको दे रहे हैं। बिकॉज ये जो जगह है, ये जो सिनेरियो ये हर जगह के लिए यूनिफॉर्म एक डिसीजन हम नहीं ले सकते हैं सेंट्रली, तो ये फ्लेक्सिबिलिटी हमने अपने फील्ड ऑफिसर्स को दी है।
जी।
जब तक आई थिंक हम गैदरिंग्स के ऊपर कर्टेल कर सकते हैं और एसओपीज़ का पालन करें, चाहे वो ढाबे वाले ही क्यों ना है, चाहे हमारे दूसरे एसेंशियल शॉपकीपर्स क्यों ना है, कि चाहे वो मास्क की बात हो, दुकान में सोशल डिस्टेंसिंग की बात हो, अगर हम उन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो मुझे मैं समझता हूँ कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज साथ साथ चल सकती हैं।
इस बार इम्पोज नहीं होगा, जैसे पिछली बार डंडा लेके पीछे पीछे पड़े थे, वैसा कुछ इस बार नहीं होने वाला है।
जी हाँ, लेकिन लेकिन अगर हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन नहीं करेंगे तो एनफोर्समेंट ज़रूर होगी और सख्ती भी होगी, चाहे वो मास्क की बात हम करें, चाहे सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें, पच्चीस की गैदरिंग की जो सीलिंग है उसकी बात करें, तो उनके ऊपर अगर किसी भी तरह की कोताही कहीं भी होगी तो उसके लिए हमें स्ट्रिक्टली एनफोर्स भी करना होगा।
जी। यानी कि अगर कल कोई ढाबा खुल जाए, एक सिंपल आम लेमैन की लैंग्वेज में बोलूं कि अगर कल कल कोई ढाबा खुल जाता है या कोई रेस्टोरेंट खुलता है, तो मतलब उन पर कोई एफ आई आर लॉन्च नहीं होगी या कोई चालान उनका नहीं होगा?
बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने, इस तरीके का कोई पाबंदी नहीं है।
सर, एक सबसे बड़ा सवाल लगातार ना एक विकास जी हैं जो कोविड से ग्रसित है और वो लगातार ये बात कह रहे हैं कि मैम हमारे पास डॉक्टर की टीम ना तो हमसे संपर्क कर पाती है और ना ही हमारी बात को सुन पाती है। उनके लिए आने वाले समय में, क्योंकि कोविड में इस समय होम आइसोलेशन पे ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, उनके लिए क्या कुछ किया जा रहा है आपकी तरफ से?
देखिए, dcjammu की तरफ से एक डिस्ट्रिक्ट कोविड हेल्पलाइन नंबर्स हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी हैं और न्यूज़पेपर के जरिए भी, प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंचाए गए हैं। तो मैं आपके जरिए भी यही अपील करना चाहूँगा कि जो हमारे टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर्स हैं 2571616 एंड 2571912, उसके ऊपर 24 घंटे कभी भी कॉल कर सकते हैं किसी भी तरह की मदद के लिए, सलाह के लिए, हेल्प के लिए।
जी।
और हमारी जो इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर्स एम्बुलेंस के लिए हैं 108 जो एनएचएम की तरफ से चल रहा है वो भी अवेलेबल है। अगर किसी को खुदा ना खास्ता एम्बुलेंस की ज़रूरत पड़ती है अस्पताल पहुंचने के लिए, वो भी चल रहा है। और तकरीबन 200 से 250 कॉल्स डेली हमारे डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम हैंडल कर रहा है इसी तरीके की असिस्टेंस के लिए।
जी।
उसके अलावा कोई 3000 हमारे होम आइसोलेशन में जो पेशेंट्स हैं उनको भी हमारे डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम से कॉल जा रहा है मॉनिटर करने के लिए उनकी हेल्थ को और उनको एडवाइस करने के लिए। तो इस तरीके की सर्विसेज अवेलेबल है।
सबसे बड़ी बात है कंटेनमेंट जोन। पिछले अभी रात की बात करें 12 कंटेनमेंट जोन निकाले गए, टेस्टिंग उनकी किस तरीके से की जा रही है, प्लस और जहां जहां पर लोगों ने अपनी टेस्टिंग करवानी है, कुछ भी सिम्टम्स उनको लग नजर आते हैं, क्योंकि सीधा अब ध्यान में है तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज चले जाइए, किसी हॉस्पिटल में चले जाइए, क्या आने वाले समय में प्रशासन की तरफ से अलग अलग जगहों पर टेस्टिंग सेंटर्स खुलने वाले हैं या क्या होने वाला है?
जी देखिए, टेस्टिंग की बात करूंगा तो 52 टीम्स ज़िले में काम कर रही हैं सिर्फ और सिर्फ टेस्टिंग पर, जिसके अंदर 35 टीम्स हमारे शहर के एरिया में, बिकॉज ज़्यादा 90% से ज़्यादा केसेस जम्मू सिटी एरिया के हैं और बाकी रूरल एरियाज़ में हैं।
जी। जी।
और तकरीबन साढ़े छः सात हज़ार टेस्ट हमारी टीम्स डेली कर रही हैं। पिछले हफ्ते की बात करूँ तो अड़तीस हज़ार टेस्ट, जिसके अंदर से ग्यारह हज़ार तकरीबन R T P C R test शामिल हैं, हमारी डिस्ट्रिक्ट की टीम ने किए हैं।
जी।
और एक कांस्टेंट प्रक्रिया हमारी वो टेस्ट ट्रैक एंड ट्रीट की जो स्ट्रैटेजी डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेड है उसी के ऊपर हमारी टीम्स काम कर रही हैं। इसके अलावा प्राइवेट लैब्स को भी टेस्टिंग फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और उनके लिए भी जो है रेट्स हैं वो पब्लिसाइज किए गए हैं और वहाँ पर भी बहुत सारे लोग अप्रोच करके अपने टेस्ट करवा रहे हैं। इसलिए मैंने जैसा कहा कि टेस्टिंग के लिहाज से ना कोई कैपेसिटी की शॉर्टफॉल है, सिर्फ और सिर्फ लोगों की कोऑपरेशन की हमें ज़रूरत है, क्योंकि कई जगह लोग परहेज कर रहे हैं जहां माइल्ड केसेस हैं और हम शायद अवॉइड कर रहे हैं या इग्नोर कर रहे हैं इन तरीके की चीज़ों को। तो वही मैं अपील करना चाहूँगा कि लोग अपनी सेहत का खुद ख्याल रखें। अगर होम आइसोलेशन में अपना अपना ख्याल रख सकते हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कहीं आपको डॉक्टर की या टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है तो हमारे कंट्रोल रूम्स में ज़रूर संपर्क करें ताकि आपको वो सुविधा प्रोवाइड की जा सके।
एक सर सबसे बड़ा सवाल या निशान ये है कि जेकेएसएसबी के पेपर्स अभी भी हो रहे हैं, उनमें से कुछ लोग ये कमेंट करते हैं कि क्या मैम वो भी पोस्टपोन होंगे क्या? अब जो जिस तरह से शुक्रवार को मीटिंग होती है, उस शुक्रवार की मीटिंग में इस चीज़ को भी रखा जाएगा कि जो पेपर्स हो रहे हैं उनको पोस्टपोन कर दिया जाए या किस तरीके से आगे देखा जाएगा?
देखिए, जेकेएसएसबी एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस बॉडी है, वो अपने हिसाब से कॉल लेंगे। I am sure जो कोविड की सिनेरियो है उसकी भी ऊपर एक क्लोज वॉच जेकेएसएसबी ने भी रखी हुई है और हमारी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने भी रखी हुई है। I am sure आने वाले वक्त में सही टाइम पर उसके ऊपर भी कोई ना कोई फैसला सरकार जरूर लेगी।
आखिरी सवाल, सर, सबसे ज़्यादा ज़्यादा जो ज़रूरी है, इस समय अनएम्प्लॉयमेंट का स्तर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए लोग सड़कों पर आ जाते हैं। क्या अब जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं या जो करेंगे उन पर भी कार्रवाई हो सकती है या उनको किस तरह से टैकल किया जा सकता है? क्योंकि परेशानी उनकी भी जेन्युइन है और आपकी जो बोला जाएगा वो भी जेन्युइन है, उनको किस तरह से टैकल किया जाएगा?
देखिए, प्रोटेस्ट की जहाँ तक मैं बात करूँ तो प्रोटेस्ट का हक एक डेमोक्रेटिक सेटअप में सभी को है और हर एक को अपनी बात रखने का हक है, लेकिन पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी का भी ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
और अगर आज की हम बात करें कि अगर कोई गैदरिंग्स हैं रिस्ट्रिक्शंस के ऊपर, तो हर तरीके की गैदरिंग्स के ऊपर वो लागू हैं। तो मैं यही अपील उनसे करना चाहूँगा कि अपनी बात रखने के बहुत सारे तरीके हैं, वो कंसर्न्ड ऑफिस में जाके अपनी बात कह सकते हैं, मेल के ज़रिए अपनी बात कह सकते हैं, कोई वर्चुअल मीटिंग भी करना चाहें आपस में कोई सहमति बनाने के लिए और मुद्दों को फाइन ट्यून करने के लिए वो भी कर सकते हैं। लेकिन लोगों की जो पब्लिक हेल्थ है उसको वो सर्वोपरि रखें। सबसे बड़ी चीज़ मैं समझता हूँ आज के डेट में पब्लिक हेल्थ है। तो जो भी हमारे ऐसे लोग हैं जिनको किसी भी तरीके से कोई परेशानी भी है, वो इस बात का खास ख्याल रखें कि इकट्ठे होने से या इस तरीके की गैदरिंग होने से जो कोविड एसओपीज़ को वायलेट करे, उससे उनकी भी सेहत को खतरा है और हम में से जो लोग कोमॉर्बिड हैं उनकी भी सेहत को खतरा है। तो मैं समझता हूँ इन सब चीज़ों का हाँ अगर हम खुद से ख्याल रखें जैसा कम्युनिटी में पिछली दो वेव्स में रखा है, तो मैं समझता हूँ बहुत जल्द हम इस समस्या से बाहर आ सकते
आखिरी में चलते चलते आपसे एक संदेश भी लेंगे और साथ में एक सवाल भी मैं रख रही हूँ कि मेडिकल जो किट पिछली बार आपने दी थी, इस बार अभी तक कितने होम आइसोलेशन में जितने लोग हैं उनको ये किट पहुंचा दी गई है?
हैं। देखिए, कोविड किट्स की मैं बात करूँ तो तकरीबन दस हज़ार जो हैं Covid care kits district administration की तरफ से डिस्ट्रीब्यूट की जा चुकी हैं। हाउएवर इस बार एक खास ख्याल रखा जा रहा है कि जो माइल्ड और एसिम्प्टोमेटिक केसेस है, बहुत सारे केसेस बिना मेडिकेशन के भी जल्द से जल्द रिकवर हो रहे हैं, तो उसके लिए वो डॉक्टर की सलाह के ऊपर ही उस मेडिसिन को या जो इस तरीके के कुछ एंटीबायोटिक्स हैं या कुछ ऐसी मेडिसिन हैं उनको उसी की उनकी प्रिस्क्रिप्शन के बिना ना लिया जाए, इसकी मैं अपील आपके ज़रिए करना चाहूँगा।
जी।
इसीलिए जो टेली कंसल्टेशन है, जो एनएचएम के ज़रिए भी टेली कंसल्टेशन की सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं, जो लोग 104 पे कॉल करके वो ले सकते हैं। उसके अलावा हमारे कंट्रोल रूम के ज़रिए भी वो टेली कंसल्टेशन ले सकते हैं, ताकि उसके बाद ही उस तरीके की दवाइयों का वो लोग इस्तेमाल करें। हाउएवर जो इम्यूनिटी बूस्टर ड्रग्स हैं जो हमारे आयुष डिपार्टमेंट की तरफ से भी दी जा चुकी हैं, और उसके अलावा भी जो रूटीन हेल्थ केयर प्रैक्टिसेस हैं, चाहे हाथ धोने की बात हो या स्टीम या गार्गल्स की बात हो, उन चीज़ों के ऊपर मैं समझता हूँ लोग ज़्यादा डिपेंड करें, तो मैं समझता हूँ माइल्ड केसेस के अंदर उनको टैकल किया जा सकता है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
अब आप लोगों के दिमाग में जितनी भी मुझे लगता है कन्फ्यूजन्स थी वो सभी कन्फ्यूजन्स दूर हो चुकी होंगी। अगर आप लोग कोई भी अपनी मर्जी से दुकान बंद रखना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया, ये चीज़ कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी और आपकी सेहत के लिए भी ठीक होगा, पर आप पर कोई फोर्स नहीं कर सकता। इस बात को लेकर सर ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। पर हाँ, जिस तरह से ये बात की गई है कि डबल डोज होनी चाहिए, आरटीपीसीआर टेस्ट अगर आप कहीं जा रहे हैं, आरटीपीसीआर टेस्ट आपका 72 आवर्स के पहले का होना चाहिए। इसके साथ साथ में 25 लोगों की जगह जहां जहां पर कैपेसिटी बोली गई है वो अगर कहीं भी वॉयलेट होती है, इसके साथ अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं, वो कहीं पे वॉयलेशन होती है तो उस पर चालान भी होगा और इसके साथ साथ में बुक भी किया जा सकता है। इसके अलावा आपको किसी भी चीज को लेकर ना तो बुक किया जाएगा और ना ही चालान आपका कट सकता है। कहीं ना कहीं अब लोगों के दिमाग में जो कंफ्यूजन था, मुझे लगता है जरूर दूर हो गया होगा इस इंटरव्यू के जरिए। आप लोग इसी तरह से बने रहिए Jammu Parivartan के साथ। मुझे और रोहित जी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।